उनलाइन पर जुडने वाले हैं श्री संजे कुमार चठ्धा जो कि एक बहुत ही सीनिय आड्विकेट हैं सुप्रीम कौट में और इनको खास एक जजबा है औरतों की मदद करने का और आज हमारे साथ वो रहेंगे और बात करेंगे जिसका मतलब हुआ घरेलू हिंसा जो की औरतों को कभी-कभी जहिलनी पड़ती है और अगर आप इस समस्या से परिशान हैं आपको सला मश्वरा की जरूरत है तो अभी बहुत ही जल्त मेरे साथ संजे कुमार चठ्धा जोडने वाले हैं टेलफोन लाइन पर मैं आप सब तो आप फ्लीज हमें SMS करिए, फोन मत करिए, केवल SMS करिए, हमारा नमर पर जुड़ गए हैं संजे कुमार चठ्धा जी, welcome to the show संजे जी Thank you किन, so kind of you That's my pleasure and honor, संजे जी मैंने तो बस announce ही किया कि आप आने वाले हैं और आज का issue है घरेलू हिंसा और अभी से कई सारे हमारे जो listeners हैं, उनके phone आने शुरू हो गए, मैं listeners से फिर एक बार request करूंगी कि देखे, phone पे तो संजे जी हैं तो मैं आपका phone नहीं उठा पाऊंगी आपको जो कहना है केवल SMS के जरिये पूछे, number है 53010 और या फिर 9968837309 संजे जी, इससे पहले कि हम लोगों के सवालों की तरफ जाएं, मैं आपसे एक बात पूछना चाहती हूँ मैंने कहीं पे ये पढ़ा था, ये जो domestic violence या violence against women पे जागरूपता के लिए कोई poster बना था और उसमें समझाया था कि सिरफ एक औरत पे हाथ उठाना, उसको मारना ही घरेलो हिंसा नहीं होती है अगर आप उसको पैसे नहीं दें, पैसे के लिए तंग करें, उससे पैसे चीन लें, या फिर उस पे psychological pressure डालें, या उसके emotions की care नहीं करें, या उसको कमरे में बंद कर दें और बाहर गुमने चले जाएं, उससे ना गुमाएं, ये भी एक तरीका है domestic violence का, क्या ये बात सच ह बिल्कुल सौ फीसिदी सच है, आप इसके बार में और बताएं, देखें, क्या है, मैं आपको थोड़ा सा प्रश्ट भूमी बताऊं, जैसा कि एक्ट का नाम है, घरेरू हिंसा से महिला का संगरक्षन अधिनियम 2005, ये domestic violence act हम जैसे जिसको बड़े short में कहते हैं, DV act, ये जै जैसा आपने बड़ा अच्छा प्रश्ट उठाया कि किस किस चीज को कवर करता है, तो उसमें physical abuse, जैसा आपने बताया, मार पीट, financial abuse, पैसे ना देना, पैसे की कोताही करना, किसी चीज के लिए, इलाज के लिए खर्चा चाहिए, नहीं देना, emotional abuse, किसी भी प्रकार से emotionally blackmailing कर रहे हैं, abuse कर रहे हैं, verbal abuse, बाचीट के जरीए, गाली गलोश कर रहे हैं, sexual abuse, किसी भी तरीके से, और इसके अलावा, मैं तो यूं कहूंगा, अगर आप मुछ से पूछें, तो किसी भी प्रकार से कोई भी abuse, जो की abuse का अर्थ है, कि कहीं पे भी महिला के खिलाफ किसी भी उत्पीरन किया जा रहा है, जी, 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 और वो महिला जो है, देखे, act की खुबी यह है, कि वो बात करता है महिला की, ना कि किसी रिष्टे को दर्शाता है, कि महिला, जो पती-पत्नी है, सिर्फ उनी का रिष्टा है, जी, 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 एनी वुमन, लेकिन ये, एक मि Okel, Okel, जो आइनि कि अगर वो घर में आपकी नौकरानी हो, उस पे भी यह बात लागों होती है, मेरा ख्याल है परिवार नहीं, तो कोई भी महिला रेलेशन पे नहीं हमने जूर दिया है, टोमस्टिक चारज़िवारी, घरेलू चारज़िवारी के भीतर कोई भी महिला, आपने बिलकुत सही कहा, इस इंटरपटेशन के आधार पर फिर है एक महिला जो आपके साथ घर में निवास करती है अगर उसके सिर्फ रिक्वार्मेंट यही दो है महिला का होना और नंबर दूसरा है डॉमेस्टिक रिलेशन होना यह दो रिक्वार्मेंट है और जो मैंने बताया कि कौन-कौन सी अब्यूजेज कौन-कौन सी हिंसाएं जिनको प्रिटेक्श रूप से वर्णित किया है कानून में फिजिकल अब्यूज, फरांशल अब्यूज, एमोशनल अब्यूज, वरबल अब्यूज, सेक्सल अब्यूज यह सारे वर्णित किये हैं और उनको एक्स्प्लेन किया है और किसी भी प्रकार का कोई harassment होता है, कोई abuse होती है, तो chapter 3 है कानून का, इस दीवी एक्ट जो मैंने बताया, घरेलू इंसा से महलाओं का संगरक्षन अधिनियम 2005, जो की 26 अक्टूबर 2006 से लागू है हमारे देश में, ये IPC के एडिशन में है, इंडिन पीनल कोड में, अगर कोई दुरगटना होती है, कोई IPC में कवर हो जाता है, तो वो तो है ही, ये भी लग जेगा, इन एडिशन है ये, जी, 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 तो, अच्छा, इसमें मैं आपसे एक और बात पूछना चाहती हूँ, कि देखे, अब हम 21 सती में आ गए हैं, और बहुत कुछ हमारे समाज में हो रहा है, जिसे हमें accept करना पड़ेगा, और मेरा इशारा है, live-in relationships में, तो अगर कोई live-in relationship में है, वो legally married नहीं है, और अगर वो आदमी उस लड़की पर और अवरत पर अत्याचार करे, तो क्या ये, वो भी शिकायत कर सकती है, domestic violence की? देखे, जैसा मैंने शुरुवात में, कारिकरम की शुरुवात में आपने भी कहा, और मैंने भी कहा, domestic relation में होना अवश्यक है, ना कि रिष्टा होना, और इसी लिए एक judgment आया था, 2010 में, उस judgment में, कोट ने बढ़े clarity से कहा था, कि even live-in relationship में, भी domestic violence act लगता है, अर्थात, domestic relationship प्रूव हो गई, साथ रह रह रहे हैं, चार दिवारी के अंदर, इतना बहुत है, और चाहे कोई भी रिष्टा हो, और आपने वड़ोत प्रासंगिक तरीके से कहा, कि क्या domestic help भी इसमें शामिल है, मैं, इस पे कोई judgment नहीं है, लेकिन मैं, सौ प्रतिश्ट कंफर्म हूँ, नए, क्योंकि मैं आपसे इसलिए खास तरूर से पूछ रही हूँ, क्योंकि आपी मैंने हिंदुस्तान में तो नहीं सुना है, लेकिन सुना था मैंने, कि कई बार लोग जो खाड़ी के देशों में रहते हैं, वो यहां हिंदुस्तान आते थे और उप्तों को ले जाते थे कि आओ, हम तुम्हें वहां काम देंगे, और अपने घर में उसे आया के तौर पे रखते थे कि हमारी सेवा करो बच्चे की, और ये रोती हुए वहां से आएं हैं वापिस इंदुस्तान, कि हमको वहां पे मारा पीटा, क्या हमें खाना नहीं मिला, और उनके खाना नहीं मि जिसमें बहुत प्रबलता के साथ एक महिला जो की दुखी है, जो की सेहन कर रही है, उसको एक एप्लिकेशन मूव करनी होती है, प्रोटेक्शन ओफिसर के अपॉइंट करने के लिए, और कोट पहली डेट पर ही प्रोटेक्शन ओफिसर अपॉइंट कर देता है, क्या-क्य चीजे होती ही वो आप जब पूछेंगी मैं बताऊंगा कि protection officer क्या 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 कर सकता है लेकिन नियाले और सबसे बड़ी खुबी कि ये अधिकतर हमने देखा है कि protection officer जो हैं वो महला ही होती है क्योंकि एक महला की बात को ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ सकती है उसको निर्वाह कर सकती है उसकी मदद कर सकती है जी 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 तो ये बहुत महत्तपून चीज़ है अच्छा संजे जी यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूंगी कि जब आप ये सारी बातें कर रहे थे मेरे पास इतने सारे फोन आए हैं आदिल निवादा का सुनील कुमार यादव का फिर कोई हैं पुशकर राना इंतिखाब हैं रामपुर से बबलू सिंग घर एलपी करन सिंग ये सब फोन कर रहे हैं और मैं आप लोगों से बार-बार कह रहे हैं कि जब तक संजे जी मेरे साथ टेलफोन लाइन पर हैं मैं इनसे बात कर रहे हूँ मैं आपकी कॉल रिसीद नहीं कर सकते हूँ आप प्लीज केवल SMS कर ये और संदेश टाइप करके मुझे SMS कर दीजे 53010 पर या ये नंबर जिस पर आपने कॉल किया मैं संजे जी से आपका सवाल पूछ लूँगी क्योंकि ये बहुती sensitive issue है घरेलू हिंसा और मेरे खाल से संजे जी ये ऐसा एक समाज पर धबा है जो कि कोई status या class barriers नहीं देखता है ये lowest straight of society economically lowest straight of society से लेके एक्तम उपर तक भी जा सकता है क्या मैं सही बोल रही है बिल्कुल सही आपने फर्माया है तो इसमें it sees no barriers हर्थ हर्थ state of society के cases हमने देखे हैं जी और ये बिल्कुल barrier नहीं है और एक ही नीचे के तपके के या उपर के तपके के मद्देवर्गी हर जगा के इस तरह के cases psyche है जो एक उनका attitude है उस पे आप जोर दीजे और उनको council करिए कई ओर्टें कहती है कि ये जो घर की बात है ये घर के अंदर ही रहनी चाहिए अगर हमने अपना मूँ खोला तो घर की बदनामी होईगी हमारे आत्मी की बदनामी होईगी ये कई बार लड़कियों पर ओर्टों पर ये दबाब डाला जाता है कि अगर तुमने अपना मूँ खोला तो इसमें तुम्हारी बदनामी ज्यादा है आदमी की कम ये ऐसे बोला जाता है फिर ये पुराने जमाने से जो बातें चली आती हैं हमारी रीचनल भाषाओं में भी कई कहावते हैं यूपी में भी कहावते हैं कि आगर एक तरफ से अपनी उठाएगी वस्तर तो एक जांक दिखेगी दूसरी तरफ से उठाएगी तो दूसरी तो तुम अपना ही प्रदर्शन कर रही हो ये समस्या तुम्हारी नहीं सुलजने वाली है तो ये आप कैसे इन लोग को समझाएंगे देखे किरिन जी ये बहुत डीप रूटेट प्रॉब्लम है देखे सबसे महत्पूर जो है जैसा मैंने आपको बताया और मैं पहले भी इस विशे पर जब भी बात करता आया हूँ मैं हमेशा बोलता हूँ कि ये क्योंकि हम लोग पेट्रियाकल सोसाइटी की में आगे बढ़ रहे हैं और कोई भी व्यक्ति ही जो है ये नहीं सहस्ता कि महिलाओं पर जाद आधिकार मिलें जैसे चल रहा है वैसा चले अगर पुरुष से आप कूछें लेकिन सच्चाई यही है कि आज महिलाओं और पुरुषों में कोई भिन्नता नहीं है हमको देखना पड़ेगा आप देखिए आज अगर हम देखें तो उच्च पदों पर महिलाओं बैठी हुई हैं इसके अलाबा एकनॉमिक फोरुम पे एकनॉमिक फ्रंट्स पे महिलाओं बहुत अच्छा कर रही है उसको मुझे बतानी कि आवशकता नहीं है लेकिन कानून जो है वो महिलाओं के फेवर में पूर्णता टिल्टिड है पूर्णता इस्टेबलिश्ट है पूर्णता बताता है कि कहीं पे भी अगर किसी महिला को कोई भी उत्पिन होता है किसी भी पड़कार का कोई इब्यूज होता है किसी भी परकार की कोई हिंसा होती जाए वो घरेलू हो और बाहर के लिए तो हमँको मालू में ऑफिस में 2013 का एक्ट है वो तो है ओफिस वाला लेकिन आज का क्योंकि कारेकरम केंदरित है घरेलू हिंसा पर तो मैं उसी पर जोड़ देना चाहूंगा घर में किसी भी परकार की फिजिकल, फिनांशल, इमोशनल, वर्बल, सेक्श्वल किसी भी परकार का अगर अब्यूज होता है तो पोड को सबसे जो अच्छी बात है कि जो मैंने बताया आपको मैं चैप्टर तीन में मैंने आपको बताया था कि प्रोटेक्शन ओफिसर का अपॉइंटमेंट होता है अगर प्रोटेक्शन ओफिसर अपॉइंट हो जाता है पहली देखते ही होता आया है ऐसा हम देखते हैं, तो वो जो लेडी है, वो इमीडेटली आपको सुरक्षा दिलवाती है, किसी भी प्रकार का जो उत्पिरनन उसको एकदम रुकवाए जाता है, हर प्रकार से, चाहे वो मोनेटरी रिलीफ हो, किसी महिला को पैसे ना मिल रहे हो, तो वो मोनेटरी रिलीफ इतनी तपरता से मिलता है, इतनी तेजी के साथ मिलता है, कि यह कानून, यही इस कानून की विशेशता भी है, मैं यह कहूँगा आपको, और चाहे वो बच्चों की कस्टडी हो, उससे रिलेटेड है, इमीडेटली, इसके अलावा एक और बड़ा इंपॉर्टन बात है, र मैंने आपको बता है, मॉनिटरी रिलीफ या मॉनिटरी ओर्डर हो, कस्टडी का ओर्डर हो, इसी प्रकार से एक है, रिजिदेंशल ओर्डर जिसे कहते हैं, यानि कि घर में रहे हैं, इमीडेटली, और हमने कई केसे में एक्स पार्टे पहली डेट पे रिजिदेंशल ओर लिए हैं, यहाँ पे एक महिला को यदि पुरुष ने घर से निकाल दिया है, तो जो ऐसी, यह बड़ा कॉमन है, मैं आपसे बताऊं, और जब निकाल दिया है, तो इमीडेटली कोट ने आदेश दिया है, कि उसी घर में, चाहे वो घर में उस महिला का के नाम है या नहीं ह पुरुष वहार रह रहा है, क्योंकि यह जो घर है, वो दोनों वहां एक खटा रह रहे थे, वहां जहां लास्ट लिवड हैं टोगेदर, वहीं पे दोनों को वापस बसाया जाएगा, तोनों को वहीं भीजा गया, जबकि वो घर किराय का था, उस आदमी ने निका, मैं किर ताकि करते हैं जब एक मन में उनके द्वेश आ जाता है, बन में उनके जलत विवार आ जाता है, तो उसको देखते हुए जो कोट है, उसने बहुत क्लियरिटी से ओर्डर किया कि ये वहीं रहेंगी और आप ही किराया देंगे, अगर नहीं देंगे तो फंटेम्ट अफ कोट ह आए हैं, जो कि very unfortunate है, कुछ ऐसे किस्से हुए हैं जिसमें औरत को, चाहिए वो कोई भी रिष्टा रहा हो, औरत को मारा पीटा गया है, एक आदमी ने मारा है, और उसके साथ, उस आदमी का साथ दिया एक औरत ने, आदमी और और औरत ने मिलकर और औरत पे वार किया या उ को परिशान किया, तो इसमें किस तरीके का case बनता है? देखिए, जैसा मैंने आपको बताया, कि ये किसी भी relationship में, domestic relationship में, फिर से मैं कह रहा हूँ, woman का अगर किसी भी तरीके से उत्पीडन हुआ है, तो जिसने उत्पीडन किया है, जैसे वो पुरुश है, उनके साथ एक मह मिला भी है, तो उसका भी वर्लन करके उसके खिलाब भी शेकायत की जा सकती है, और इसके अलावा, ये एक्ट जो DV Act है, ये IPC से अलग है, जैसे पिटाई की बात हुई, दो लोगों ने पिटा, आप IPC की धारा भी लगेगी, और Domestic Violence Act में, Section 12 में, आप complaint भी कर सकते हैं, तो IPC की धारा में, जिसमें की तमाम जो ओफेंसेज हैं, वो अल्रेडी डिफाइंड है, वो तो लगेंगी ही लगेंगी, साथ ही Domestic Violence Act भी लग जागा, तो इसलिए बचने का दूसरी चाहिए वो महिला हो, क्यों ना हो, उसको बचने का कोई भी मौका नहीं मिलता है, कानून की विवस्ता बहुत जटिल है, बहुत कठिन है ऐसे वेक्टी के प्रती. इस वक्त SMS में मुझसे किसी ने पूछा है, यह है Monusate, आमेठी से कहते हैं, आज का टॉपिक क्या है, दोरा दीजे, आज का टॉपिक है घरेलू हिंसा, और एक बड़ा ही क्लीशेड सा सवाल आया है, यह मेरे क्याल से, इसका तो जवाब पूरे प्रोग्राम में ही मिल कि घरेलू हिंसा को कैसे रोका जा सकता है, संजे जी और भी बहुत कुछ बातें आपको बताएंगे, लेकिन प्लीज मैं आपसे फिर कह रही हूँ कि SMS करिये, तभी मैं उनको पढ़ पाऊंगे, और संजे जी से आपका सवाल पूछ पाऊंगी, जब तक कि आप SMS करते हैं, और संजे जी थोड़ी सी सांस लेते हैं, मैं चला देती हूँ एक गाना, और देखे, एक दौर ऐसा भी था, जब आदमे लोग औरतों का शुक्रिया कहते थे, कि बहुत शुक्रिया आप मेरी जिंदिगे में, उनको परिशान, संजे कुमार चटा जी का, जो कि सुप्रीम क हिंसा की शिकार हैं, या आप जानते हैं कि किसी को परिशानी हो रही है घरेलो हिंसा से, तो आप कैसे उन तक मदद पहुचा सकते हैं, संजे जी, मैं आप से एक सवाल पूछना चाहते हूँ, मैंने एक छोटी सी विडियो क्लिप देखी थी, पिछले साल जब ये पैंडमि हो रही है, और इंटरनाशनल ये एक कोड डिसाइड किया गया, कि ये जब आदमी उनको दबा के रखे हुआ है, और उनको डरा रहा है, धंका रहा है, तो वो बोल तो सकती नहीं है, अगर वो किसी भी स्ट्रेंजर को आते जाते देख लें, तो उनको हाथ से एक सिगनल दे बैठी होई थी, और पता नहीं क्यों उसको कुछ गड़बर लगी, ये कुछ नॉर्मल नहीं लग रहा है, और उसने किसी तरीके से पानी देने के बहाने, या कुछ सर्फ करने के बहाने खाना, उसको अलग से बुलाया, और फिर उससे जल्दी से उसका नंबर वंबर ले और एरपोर्ट पे पहुंचते ही, एर हॉस्टस ने शिकायत कर दी थी, और वो सच में काफी सीरियस केस था, और वोमन वास बिंग अबूस देना चाहेंगे, कि can they reach out through these signals, एक इशारा करते हैं कि देखो मुझे इस तरीके से परिशानी हो रही है, और आप जो पडोसी है, ज क्या कर सकते हैं, can you just guide us? लोगों के भरम पहले से बिठा दिया जाता है, कि पता नहीं क्या हो जाएगा, अगर पुलिस आएगी, तो ऐसी परिस्तिती में एक, आप अगर नेक पे जाएंगे, तो एक टोल फ्री भी एक पोजीशन है, वहाँ पे आप चैटिंग के जरिये, गूगल में डालें, अगर आपके डॉमस्टिक वाइलेंज है, और वहाँ पे आप देखेंगे कि तो तीन एंजियोज हैं, और शायद जो महिला बाल कल्यान विभाग है, उन्होंने भी एक चैट नंबर दिया हुआ है, जहाँ पे गूगल से जाने पे आप उन लोगों से वहाँ पे एक्सपर्ट महि लाएं बैठी होती हैं, जो आपको गाइड कर देती हैं, और फिलकुल सो प्रतिशत आपकी जो चीज है, उसको फिलकुल सुरक्षित तरीके से बात किया रहाता है, और आपको बताएंगी कि क्या आपको करना चाहिए, जी तो ये एक नई सुविधा शुरू हुई है, और अगे आप बता रहे हैं कि शुरूआत में कि डूरिंग ये जो करोना काल में जबकि पुरुश और महिला दोनों घरों में ही बैठे हुए हैं, तो ज्यादा चांसे हैं और उसकी ज्यादा स्वरूप में जो घरेलू इंसा है, वो सामने आई है, तो इसमें को दो राये नही इसमें तकरीबन जो घरेलू हिंसा पहले अगर सौ होती थी, अब एक सो असी होती हैं, यानि कि अर्था दुगनी हो गई हैं, मतलब पहले अगर सौ केसिद हमें दिखते थे, तो बढ़के एक सो असी केसिद आब आजकल दिख रहे हैं इस पीरेट में, लॉक डाउन के पीर नहीं आती है, लेकिन एक्ष्वल में ये प्रॉब्लम परसिस्ट करती है, तो जैसा आपने बताया कि आपके पड़ोसी या कोई भी वेक्ती जो आपको मिलता है, वो आपकी मदद कर सकते हैं, पुलीस हैं, और ये हल्प लाइन नंबर्स हैं, यहां पे आप बात कर सकते हैं चैट कर सकते हैं, गाइडेंस ले सकते हैं, यहां पे आप इस बात को नकार नहीं सकते हैं, कि कई ऐसी ओरते हैं, जो बहुत पड़ी लिखी हैं, बहुत समझदार हैं, और उनको कानून अच्छी तरीके से पता है, और यहां पे कुछ ऐसे मापता हैं, मैं एक जेनरल स्वीपिंग स्टेटमेंट नहीं दे रही हूं, कुछ एक मामले आए हैं, जहां पे आदमी लोग रोते हुएं आए हैं, और कहा हैं, कि यह जो शिकायत की गई है, यह बे बुनियाद है, मुझे भसाने की कोशिश की गई है, और यह इस लौ का सिरफ प्रिटी एजुकेटेटेड हो, काफी बोल्ड अदबंग हैं, वो भी चड़ जाती हैं कि अगर तुम मेरे तरीके से यह घर का डेकोर नहीं करवाओगे, या अगर मुझे यहां घुमाने नहीं लिए चगलोगे, या मेरे पे इतना पचास लाक रुपे की शापिंग नहीं तंग किया, तो आप जरा यहां पर बता देंगे कि कितनी बातों में हम दाइरे में रहें और इसी को समझें क्योंकि फिर ऐसे तो मिया बीवी में शायद तनाव, मिया बीवी नहीं, मैं तो कहती हूं घर में अगर एक लड़की भी अपने पिताजी से एकदम से कह दे, कि य तो कहीं वो लड़की ना चोड़ी हो जा कहते हैं, कि मैं तो यह डिमेस्टिक वाइलन्स का केस लगा तूंगी, देखे, आपका यह इस तरह की बातें भी सामने हमने आती देखी हैं, जूटे मुकदमों की, और सीरिज ओव ऐसे केसे हमने देखे हैं, no doubt about it, लेकिन जो एक इस में जो पहलू है सबसे एहम, वो यह है कि यह जो समस्या है, यह प्राइमरली मुझे ऐसा लगता है, जो यह डोमस्टिक वाइलन्स के समस्या है, एक्शल सेंस में, यह अगर बैठ के खुले मन से दोनों पक्ष बात करें, तो यह समस्या बचती नहीं है, यह समाप्त हो जाती है, बिल्कुल यह कटू सचाई है, कि अगर आप बातचीत नहीं करेंगे, थोड़ा सा एकॉमेडेटिव नहीं होंगे, तो वो आगे बढ़ेगी नहीं, अगर साइकल है, तो उसमें एक साइकल का पईया और एक स्कूटर का पईया लगा के नहीं चला जा सकता, दोनो ही पईये साइकल के ही होने चाहिए, अगर साइक, दोनों लोगों को बैलेंस करके चलना होगा, बेहीं चीज़, दूसरी चीज़ जो आपने बताया, मिस्यूज ऑफ डिस एक्ट, निश्यत तोर पे इस एक्ट का भी, बाकी जो कानूनी विवस्थाएं हैं, जिस प्रकार से मिस्यूज होती हैं, क्योंकि ये बड़ा ही प्रेक्टिकल है, इसमें भी देखे ना, जो कानून की विवस्था है, वो सीरे यही कहती है, जो एक महिला आती है, और वो कहेगी, उस पे उसको ये माना जाएगा, कि जो इनका, इन्होंने कहा है, वो बात सही है, और उसके उप जाएगी अच्छी तरीके से बिगाड के रख दी, ये बिलकुल ये सचाई है, इसमें लेकिन बड़ा अगर परिपेक्ष देखा जाए, बड़े सवरूप में देखा जाए, ये एक्सेप्शन से मेरा मानना है, बड़े सवरूप में तो अभी भी जो, ने तो बड़े सवर बात आपने कही, इसी पे ही मैं बताना चाहता हूँ, वो वन्चित रहती है, तो इसी लिए कानून में एक विवस्था है, जो सरकार है, उसको ये कानून में लिखा गया देखे, कि आपको इस कानून की विवस्था को, इस पूरे लौ को, कि क्या इसका मोटिव है, क्यों इ और देखे इस कानून का मतलब सिर्फ ये नहीं है कि पुरुष को आपने फसा देना है, नहीं, इसी में एक सेक्शन चौदा है, बड़ा महत्पू ने इसको सुनिये आप, ये बताता है कि किसी भी दो रिलेशनशिप में जहां महिला और पुरुष होते हैं, अगर उनमें कोई द्वेश आ गया है, कोई लडाई हो गई है, तो ऐसी परिस्तिती में सेक्शन चौदा के अंतरगत, काउंसिलिंग का प्रवीजन है, और ट्रेंड काउंसिलर बैठे हुएं, जो आपकी समस्या का निवारल करेंगे, और हमने ये देखा है कि जब सेक्शन बारा के काउंसिलर के पास दोनों लोगों को भीजते हैं, और आपको जानके ये अतिहर्श होगा कि साट से सतर प्रतिशत केसिज, बहुत बड़ी संक्या है साट प्रतिशत, जो हैं काउंसिलिंग में रिसॉल्ड हो जाते हैं, और जब बैठके खुले मन से दोनों बैठते हैं, तो matter समाप्त हो जाता है. तो सही, ये बात साट प्रतिशत है, जैसे आप कहने वाले की spirit कुछ थी और आपके तो उनने कुछ और कुछ और कुछ लेके चले गए, ये बहुत महत्पून हैं, और महिलाएं, पुरुश, दोनों, क्योंकि एक human being है, human being नजाने किस tangent पे आप चले जाएं, तो वो गलत है, इसलिए काउंसलिंग का एक बहुत महत्पून रूल है, जैसा मैंने आपको बताया, और इसी प्रकार से एक और बड़ा अच्छा प्रवीजन है, जिसमें अगर आपको किसी भी तरीके की कोई समस्या है, दिक्कत है, दोनों पार्टी थोड़ी भी पैच अप के लिए आपक दिखता है, तैयार है, तो एक welfare officer होता है, और वो प्राया, मैंने आपको जैसे पहले भी बताया है, जैसे की protection order देने के लिए protection officer होता है, ऐसी welfare officer, section 16, 15, not 16, उसमें लिखा हुआ है, कि जो welfare person है, उसके पास भीजा जाएगा, वो आपकी सारी जो भी समस्याएं है, उनको निव निवारन करने का प्रयास करेगा और वो आपको करेगी या करेगा वो आपको गाइड करेगा वो आपको हर संभव प्रयास करके आपकी समस्या का निवारन करेगा तो ये ना केवल एक सक्ती तो ही डंडा तो ही लेकिन साथ-साथ ये बहुत एहम प्रवीजन्स हैं जो लोग प है होता है कि जाएं कि ना जाएं ऐसी समस्या चल रही है जो real circumstances में आपको ये मालूम होना चाहिए कि section 16 of the domestic violence act ये provide करता है in camera proceedings के लिए अगर आप चाहें आप judge साथ से कह दें कि मैं ये चाहती हूं कि मेरे case को आप अलग से सुनें तो आपके case को in camera कोई और रहेगा ने सिर्फ आप judge और जो other side जो आपके husband है या आपके और जो पुरुश हैं जिनके साथ मुकदमा है जो आपके साथ domestic relation में हैं उनके साथ सिर्फ वही तीन चार लोग बैठके उस मुकदमे को समापन की और ले जाएंगे तो बहुत अच्छे अच्छे provision है इस act में और यह जो एक्ट है यह बहुत ही dynamic और future oriented act है अरफाद क्योंकि यह देखा जा रहा है कि अब जो हैं दोनो जो लोग हैं महिला और पुरुश साथ कंदे से कंदा मिला के आगे बढ़ रहे हैं ऐसी परिस्तिटियों में ऐसे dynamic acts की ऐसे मजबूत laws की आवश्रकता है और वही उसी उसमें कि सारी चीजें नयायोचित तरीके से हों सारी चीजें इतने बहतरीन तरीके से हों कि दोनों पक्ष खुश रहें इस अ विक्टरी फर बोथ इस नोट विक्टरी फर वन मैं अपने listeners को ये भी बताना चाहती हूं कि Sanjay GK जैसे advocates की हमारे देश को बहुत जरूरत है ये एक इनका जिंदगी में एक mission बन गया है कि लोगों को कानूनी मदद देना और कास दोर से ये जो औरतों से related problems हैं और इसके लिए इन्होंने अपना ये जो mission है उसके लिए इन्होंने अपना एक YouTube चैनल भी शुरू कर दिया है जो की fully committed dedicated है लोगों में कानूनी जागरुकता पहलाने का और इनके YouTube चैनल का नाम है spreading legal awareness तो प्लीज अगर आप देखे मैं आपकी telephone calls तो इस program में नहीं ले सकती हूँ मैंने का है SMS भेज़ी आपके SMS आने रहे हैं अगर आपको लगा कि आपका कोई सवाल आपकी कोई परिशानी it has been left unanswered ये हम जवाब इसका नहीं दे पाए तो प्लीज आप इनके YouTube चैनल पे ज़रूर जाएगा spreading legal awareness वहाँ पे आपक b-s-k-l-e-g-a-l b-s-k-legal dot o-r-g sanjay k-chadda at the rate b-s-k-l-e-g-a-l dot o-r-g please try to reach him over there ये एक बहुती महत्वपून काम कर रहे हैं समाज के लिए और इससे पहले कि Sanjay जी मैं आपसे और बातें करूँ I am going to take a little break आपको एक गाना सुनाती हूँ देखे एक वक था जब आतनी अपनी जिन्दगी में चाहिए जिसको मैं बहुत ही समाल के रखूँगा लेकिन वो अपनी स्पेसिफिकेशन्स भी इस तरी की जरूरत है कैसी श्रीमती जी की जो अपने पती की सीवा करें अब देखे ये दौर कैसे बदला है मुझे याद है मैंने ये जो हमारे प्रिंस की वाइफ हैं मेगान इन्होंने कहा कि इन्होंने एक एड़िटर्स्मेंट अमेरिका में देखा था ये शादी से पहले जिसमें कोई बरतन धोने का डिटर्जिंट था और उसमें डिटर्जिंट के आड में लिखा था कि calling out to all women and please use this तो she took an exception to it और उन्होंने पूरी अमेरि से expectation क्यों रखा जा रहा है कि वही बरतन्द होईगी तो अब तो बात-बात पे छोटी-छोटी बातों पे stereotypes को break किया जा रहा है और अगर नहीं कर रहे हैं तो आपका गला पकड़ने को तयार हैं आपको मुकदमे के वहलीज पर ले जाने को तयार हैं तो ये जो एक्तम से इ हिश्चे तोर पे बढ़ रहा है और उसका मुख्य कारण ये जैसा मैंने कारिकर्म की शुरुआत में भी कहा है कि दोनों पक्ष्णों को बड़े समझो जहां पे दो बरतन होंगे वो खड़केंगे ऐसी बात तो है दो वेक्ती चाहिए वो दो पुरुश भी रह रहे हों द एक लड़की कह रही थी कि उसको थोड़ा सा नाक कान गले का कुछ सर्दी जुकाम था और उसके हस्बन ने कहा कि मेरे लिए खाना बनाओ और उसके हस्बन को उसी के हाथ का खाना अच्छा लगता है शी अस टेकन एक्सेप्शन टुइट कि उसने कैसे उमीद रखे कि मैं बनाओंगी और वो अपने आदमी पे इल्जाम लगा रही है मिस बहेवियर का एक और केस था जब एक आदमी ने अपनी वाइफ से कहा कि मेरा सर्दबाद हो रहा है और वो फैल गए कि यह क्या मुझसे उमीद रखा कि मैं इसका सर्दबाओंगी अब ये बातें कहां तक ज कोटी होती है और वो इतना विशाल सरूप ले लेती है इसलिए मैंने आपको बताया ना सेक्शन 14 काउंसिलिंग के लिए रखा गया है जिसमें कि स्पेशलिस्ट काउंसिल हैं जो आपको बेठा के समझाएं कि आपकी समस्या क्या है पहली और उसके बाद उस समस्या का तो ये भी एक बहुत पॉजिटिव चीज है लेकिन ये शुरुवात ही क्यों हूं हमारे सुनने वाले शुरुताओं को मैं कहना चाहूंगा कि हमको ये देखना चाहिए कि थोड़ा सा ब्रॉड माइंड़ होके रहना चाहिए और छोटी चीज़ों को चाहे वो दोनों पक् के लिए ठोड़ा सा ब्रॉड माइंड होके साथ चलना है साथ रहना है तो ठोड़ा सा एड़ जिस्ट करने की भी आघ्येश्ट कि किसी से अपनी बात कैसे कही जाती है उसे कैसे समझाया जाता है ये भी क्या हम सबको सीखने की जरूरत है बहुत important है communication से ही सारा खेल है सबसे the keyword आपने चुण लिया आपने तो बहुत ही अच्छा शब्द लिया और communication ऐसी होनी चाहिए कि दूसरा वेक्ति का है कि अच्छे लिए समाप्त करते हैं और वो कभ होगा जब बड़ी से बड़ी कटू बड़ी से बड़ी लड़ाईयां वो फिर कहते हैं चल या राद गई बात गई अब बात खतम करो नमबर एक और बड़ी लड़ाईयां वारताओं से समाप्त हो जाती है तो यह तो घर के अंदर की चोटी ज़ीज जो कि चोटा सा आप बीज ही ना बुने दे, मैं आप से बता रहा हूँ बार बार, बीज जो है उसको बुने ना दे और हर चीज को समापन की तरफ ले जाए, ना कि उसको बढ़ाने की तरफ लेके जाए, ये मूल मंत्र हैं ये सारे, जो भी आपने बता है, कम्मिनिकेशन, ब्रॉड माइंडेट होना, ये सारे, लेकिन देखिये, जहां पर बात आप कर रहे हैं, ब्रॉड माइंडेट होने की, तो मान लीजे, कोई एक परिवार है, जो की शेहर में नहीं रहता है, आई वूड से टाउन में रहता है, गाउन से थोड़ा बाहर, थोड आई गर की परंपरा नहीं है, ये हमारा जो एक कल्चर है, फैमिली कल्चर, उसके बिलकुल विपरीत है, तो क्या ये ओड़तें चिला सकते हैं, कि ये तो हमको प्रतारित किया जा रहा है? ये अगर आप यही तो नैले का काम है, नैले यही देखेगा कि क्या ये प्रतार्ला हो रही है? मुझे ऐसा नहीं लगता कि किसी भी प्रकार से अगर इस तरह का कुछ हो रहा है, तो वो प्रतार्ला है, वो एक ऐसी चीज है, जहां पे कि दोनों वेक्ति एक पटिकुलर difference of opinion और उसको बैटके मेरे को लगता है कि समाप्त किया जा सकता है ऐसी चीज को इसमें कोई कठनाई नहीं आनी चाहिए ऐसा मेरा अपना मानना है अचा जहां तक ये सरकार ने help देने की कोशिश करी है औरतों को घरेलो हिंसा से जाहे वो police stations की जरिये हो हो help lines की जरिये हो या legal aid हो जिस तरीके का आप भी काम कर रहे हैं तो आप एक हमें fair picture दीजे कि कहां तक कितने अंदर तक हमारे देश में जगा जगा पहलिए ये क्या सिर् तक रह गई है या has it gone down deeper into the villages also and ओरतों को वहां भी मदद मिल रही है देखे हर क्षेत्र का अपना दूसरा orientation है मैं आपको बहुत अच्छा सवाल किया दिल्ली में या शेहरी क्षेत्रों में इसी प्रकार से जो गाओं ग्रामीन हैं वहां पर जो कई छोटे छोटे एंजियोज हैं कई छोटी छोटी जैसे जो सरकार द्वारा चलित आशा बहने हैं या ये लोग हैं ये बड़ा की रूप अडाप्ट करते हैं ये बहुत ही important role अडा करते हैं ये महलाओं को मजबूती देने के लिए छोटी छोटी इनके जरी जरी महलाओं ही जाके उन महलाओं से मिलती हैं और regularly उनको understand कराती हैं क्योंकि और वो उन्हीं की भाशा में बात करती हैं उन्हीं के star की होती है और star का मतलब मेरा कहने का ये हैं कि उनके star पर जाके मेंटल वेवलेंथ जो है मेंटल वेवलेंथ मिलाके और कम्यूनिकेशन लेवल एक लेवल पर है और इससे बड़े-बड़े मुहिम हुए आप ये देखिए हमने देखे हर्याना के मैं उधारन दे रहा हूं आपको हर्याना के गाओं में कुछ एक गाओं थे जहां पे शराब के नश्य की वज़ा से पुरुष शराब पीता था और रोज घरेलू हिंसा होती थी इन सारी महलाओं ने अपने और ने मिलके एक ऐसा कारिकरम चलाया उस पूरे गाओं में और वहां से शराब की दुकाने बंद करी से हस खेल रहे हैं और सुरक्षित हैं तो एक दूसरा परिपेक्ष है लेकिन आपने क्योंकि पूछा तो मैंने जवाब दिया इसका कि ये हमारे सामने उधारन है तो अगर आप मन में ठान लेकि ये करना है तो कठनाई नहीं होगी और कानून की वैस्ता जहां तक कि घरेलू हिंसा की बात है जो आज का हमारा मुक्ष टॉपिक है उसमें मैं बताऊं कानून की वैस्ता निश्चित तोर पे महलाओं के फेवर में बनी हुई हैं हमने देखा कि किस प्रकार से चाहे वो मॉनेटरी रिलीफ हो चाहे वो रिसिदेंशल रिलीफ ओर हो कमपनसेशन का ओर हो कस्टेडी का बच्चे का कस्टेडी का ओर हो न तमाम जगाओं पे जो है महलाओं नए कानून जो कि 2005 में आया था 2006 से हम लोग ने उसको देखा था कि वो एप्लिकेबल हो रहा था तो वो अपने आप में एक बहुत इस्थरता परदान करता है सबसे पहले और नमबर दूसरी बात मजबूती भी परदान करता है महलाओं को कि अब एक special law है जो उनकी सुरक्षा के लिए है और इस law की सबसे बड़ी जो positivity है वो ये है कि ये बहुत ही quick action है बहुत तेजी से पहली date में ex-party order ये जो मैंने चार-पाची ने बताई न monetary, custody, residential, compensation बच्चे की custody का और तमाम इस तरह के जो मस्मले हैं उनको बहुत तेजी से निर्धारित करता है तो संजी जी मैं यही कहूंगी कि एक आदमी के तोर पर आपने एक आदमी की हैसियत से इतनी सारी बाते हैं आपने ओरतों के पक्ष में बोली this is your greatness और एक ओरत होने के नाते मैं यही अपील करूंगी सबसे कि please let us learn to live peacefully and co-exist peacefully समाज में हम दोनों को बराबर जगे दीके है आदमियों को भी और ओरतों को भी कोई ऐसा मुद्भेड नहीं होना चाहिए ऐसा कोई difference of opinion ऐसा भी नहीं हो कि बात सीधे लड़ाई पे आजाए और एक तम मन मुटाव और separation पे आजाए हम प्यार मुपत से रहें एक दूसरे की बात समझे and let's build a very peaceful harmonious society इसी से हमारा देश आगे वड़ेगा मैं आपका All India Radio की तरफ से सारे अपने सुनने वालों की तरफ से आपका धन्यवाद कहना चाहती हूँ धन्यवाद केरन जी और बहुत अच्छा लगता है कि इस तरह के कारिकरम All India Radio समय समय पर करता रहता है जिससे की जन जन में इस तरह की चेतना जागरित होती है और कितने अच्छे शब्दों से आपने कारिकरम की समापन किया मैं आपको भी इसकी बहुत बहुत बदाई देता है और एक छोटी सी रिक्वेस्ट है लिसनर से जिनके problems हम लोग नहीं ले पाई उनके phone calls के जरिये आप प्लीज इन से connect करिये संजे कुमार चड़ा जी से ये senior advocate है Supreme Court में और इनके YouTube channel पर चले जाहिए जिसका नाम है spreading legal awareness आपका एक बार फिर तहे दिल से शुक्रिया Thank you very much Thank you very much